नमस्कार, आप देख रहे हैं हरियाणा का सबसे बेहतरीन news channel CWB Hindi news, जहां मिलती हैं आपको सिर्फ काम की खबरें। चलिए बढ़ते हैं आज की पहली खबर की तरफ। फसलों को कीट पतंगों से बचाएं, सोलर लाइट ट्रैप पर पिचहत्तर परसेंट सब्सिडी दे रही है सरकार। कृषि क्षेत्रों में पेस्टिसाइड के बढ़ते उपयोग को कम करने तथा किसानों की फसलों को कीट पतंगों से बचाने के लिए solar power LED light trap उपकरण एक बेहतर विकल्प है। सरकार द्वारा इस उपकरण पर पिचहत्तर परसेंट का अनुदान दिया जा रहा है। जल भराव से हरियाणा में पौने दो लाख एकड़ जमीन बंजर होने का बड़ा खतरा। प्रदेश के कई जिलों में भूजल स्तर बढ़ रहा है, इससे कृषि भूमि घट रही है। किसानों के सामने संकट पैदा हो रहा है। थोड़ी सी बारिश से फसलें खराब हो रही हैं। ऐसे इलाकों में अगली फसल की बिजाई पर भी संकट गहरा रहा है। वहीं जमीन के बांझ यानी बंजर होने का खतरा मंडरा रहा है। सरकार द्वारा कृषि क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए शुरू की गई सेमग्रस्त एवं लवणीय भूमि सुधार योजना हेतु पंजीकरण करने की अंतिम तिथि को पंद्रह फरवरी से बढ़ाकर पंद्रह अप्रैल कर दी गई है। भिवानी में पशु प्रदर्शनी 25 फरवरी से विभाग करेगा लाने व ले जाने की व्यवस्था। अधिकारियों ने बताया कि पशु प्रदर्शनी में लोगों को जहां एक तरफ घोड़े लंबी छलांग लगाएंगे, वहीं दूसरी तरफ लोगों को ऊंट के करतब देखने को मिलेंगे। प्रदर्शनी में तीन से चार एनिमल रिंग बनाए जाएंगे, जहां पशु उसके चारों तरफ घुमाए जाएंगे और ज्यूरी श्रेष्ठ पशुओं का चयन करेगी। प्रदर्शनी स्थल पर किसानों व वीआईपी के लिए अलग अलग फूड कोर्ट बनाए जाएंगे। इस मेले में केवल वही पशु इस प्रतियोगिता के लिए पंजीकृत किए जाएंगे जिनके कान में पशुपालन विभाग की ओर से लगाई गई बारह डिजिट का टैग शामिल होगा। प्रदर्शनी सुबह दस बजे से आरंभ होगी, वहीं चार बजे तक जारी रहेगी। मौसम की जानकारी, दिल्ली, यूपी और हरियाणा में अभी कुछ दिनों और बनी रहेगी ठंड। मौसम विभाग ने जारी किया अपडेट। मौसम विभाग की माने तो अभी ठंड कुछ और दिन रहने वाली है। हालांकि यह ठंड हल्की रहेगी, यह मार्च के दूसरे हफ्ते तक देखने को मिल सकती है। इसके साथ ही होली के आसपास बारिश के भी आसार बन रहे हैं। मौसम विभाग के अनुसार बाईस फरवरी को पश्चिमी हिमालय के आसपास एक नया पश्चिमी विक्षोभ आने की संभावना बन रही है। इसका प्रभाव मुख्य रूप से छत्तीसगढ़, जम्मू कश्मीर, सिक्किम और तमिलनाडु जैसे तटीय इलाकों पर पड़ सकता है। यहाँ हल्की बारिश आने की भी उम्मीद जताई जा रही है। ऑनलाइन फ्रॉड होने पर इस नंबर पर करें शिकायत, खाते में वापस आएंगे रुपए। जिस व्यक्ति के साथ वित्तीय साइबर अपराध हुआ है वह इस नंबर पर तुरंत शिकायत करके उन रुपयों को फ्रीज करवा सकता है और कुछ औपचारिकताएं पूरी करने के उपरांत अपने रुपयों को वापस भी पा सकता है। शिकायत करने के लिए अब एक नया हेल्पलाइन नंबर उन्नीस सौ तीस यानी वन नाइन थ्री जीरो जारी कर दिया गया है। हरियाणा के लोगों के लिए कोरोना वायरस को लेकर राहत भरी खबर है। राज्य में कोरोना वायरस के संक्रमण की दर में काफी कमी आई है और अब यहां कोरोना पूरी तरह से बैकफुट पर आ गया है। राज्य में कोरोना वायरस का संक्रमण न्यूनतम स्तर पर पहुंच गया है। प्रदेश में कोरोना वायरस के संक्रमण दर दो दशमलव दो तीन परसेंट के न्यूनतम स्तर पर पहुंच गई है। इस दौरान प्रदेश के बाईस जिलों में से अठारह जिलों में सात दिन में संक्रमण दर पाँच प्रतिशत से नीचे पहुंच गई है। हिसार, फरीदाबाद, गुरुग्राम में साप्ताहिक संक्रमण दर की बात करें तो ये पाँच से दस परसेंट के बीच बन रही है, जबकि पलवल इकलौता जिला है जो इक्कीस दशमलव पाँच सात प्रतिशत संक्रमण के साथ देश के संवेदनशील जिलों में शुमार है।
शादी के बाद 30 दिन के अंदर अंदर करवाई पंजीकरण, मिलेगी मिठाई व शगुन के तौर पर ग्यारह सौ रुपए नगद। 30 दिन में विवाह पंजीकरण करवाने वाले नव दंपति को प्रदेश सरकार की ओर से अब शगुन के ग्यारह सौ रुपए व मिठाई भेंट की जाएगी। सरकार की ओर से विवाह पंजीकरण योजना को बढ़ावा देने के लिए किया जा रहा है। मुख्यमंत्री विवाह शगुन योजना के दायरे में नए आने वाले परिवारों को सरकार विवाह पंजीकरण योजना के तहत लाभान्वित कर रही है। हरियाणा बिजली विभाग में क्लर्क के पदों पर भर्ती का नोटिस हुआ जारी। हरियाणा सरकार पूरी तरह से स्थायी आधार पर हरियाणा एसएससी डीएचबीवीएन यानी दक्षिण हरियाणा बिजली वितरण निगम क्लर्क रिक्ति 2022 के 214 पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन पत्र आमंत्रित करने जा रही है। उम्मीदवार की अधिकतम आयु 18 से 42 वर्ष के बीच होनी चाहिए। इस रोजगार के लिए आपको ऑनलाइन आवेदन करना होगा। नोटिस प्रकाशित होने की तिथि तेरह फरवरी दो हज़ार बाईस है, जबकि आवेदन करने के लिए अंतिम तिथि जल्द जारी की जाएगी। राजस्थान के 11 जिलों में बारिश का अलर्ट, पूरी फरवरी रहेगा सर्दी का असर। दो दिन बाद बरसात से ठंड बढ़ने की भी संभावना बन रही है। पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने के साथ ही राजस्थान में सर्दी का असर फिर से बढ़ने लगा है। अगले 48 घंटों में उत्तरी राजस्थान में बादलों की आवाजाही के साथ साथ एक बार फिर से बारिश होने की संभावना बन रही है। मौसम विभाग ने दो दिन बाद यानी ग्यारह जिलों में बारिश की चेतावनी जारी की है। बाईस फरवरी से प्रदेश के श्री गंगानगर, चूरू, सीकर, भरतपुर, अलवर, दौसा, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़, कोटा, जयपुर और सवाई माधोपुर में बारिश की चेतावनी जारी की है। एसएससी में पाँच हजार पदों पर बम्पर भर्तियां, सात मार्च तक कर सकेंगे आवेदन। तीन चरणों में होगा एग्जाम, बानवे हजार तक मिलेगी सैलरी। भारत सरकार के कर्मचारी चयन आयोग यानी एसएससी ने संयुक्त उच्च माध्यमिक लेवल यानी टेन प्लस टू की भर्ती निकाली है। करीब पाँच हजार पदों पर यह भर्तियां होंगी। महिला कैंडिडेट, एससी, एसटी, शारीरिक विकलांग के लिए आरक्षण लागू रहेगा और एप्लीकेशन फीस नहीं लगेगी। एडमिट कार्ड परीक्षा से सात दिन पहले जारी किया जाएगा। उम्मीदवार सात मार्च दो हजार बाईस तक आवेदन कर रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं।